Hello friends, I am back. तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे अपने इस चैनल पे DTP Tips या फिर डेस्कटॉप Publishing Tips के इस वीडियो चैनल पर Indesign के बारे में। और दोस्तों, ये इस सीरीज़ की ट्वेंटी सिक्स वीडियो है और जिसमें हम बात करेंगे रैपिंग के बारे में कि हम जो इमेज रैप है या ऑब्जेक्ट रैप है हम उसे किस प्रकार से Indesign के अंदर इस्तेमाल करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि रैपिंग क्या होती है। तो दोस्तों, रैपिंग है कि यदि कोई हम ऑब्जेक्ट यूज़ करना चाहते हैं, मान लीजिए कि ये पूरा टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट जहाँ हम आसपास इमेज रख रहे हैं, जैसे कि ये इमेज मान लो मैं नीचे लेके आता हूँ, तो जहाँ भी इमेज रखी जाए तो जो उसके आसपास का टेक्स्ट एरिया टेक्स्ट है, इस एरिया के आसपास का वो सारा टेक्स्ट जो है आ, अभी जैसे कि इसके नीचे ओवरलैप हो रहा है तो इसके नीचे ओवरलैप ना हो और वो पूरा इसके और सराउंडिंग्स जो है एरिया है वहाँ पर जाकर के टेक्स्ट पूरा एडजस्ट हो जाए। तो सो that कि हम जो इमेज है ये हम इसको कई बार जैसे हम काम करते हैं तो उन जगहों पे क्या होता है कि हम इमेज फ्रेम को छोटा करते हैं और उसके बाद हम ऐसे कुछ चीज़ें प्लेस करते हैं। ये हमारा ओल्ड तरीका था, बट अब क्या है कि जो भी तरीके हमारे पास हैं सॉफ्टवेयर में काम करने के, तो यदि हम कोई इमेज प्लेस करते हैं तो उस इमेज के सराउंडिंग हम उस को जो इमेज है उसमें रैप इस्तेमाल करते हैं और जब रैप इस्तेमाल करते हैं तो जो टेक्स्ट है वो अपने आप ही फ्लो हो जाता है उस एरिया को छोड़ करके उसके नेक्स्ट जितने भी सराउंडिंग्स एरिया है वहाँ पर। तो हम इसे किस प्रकार से इस्तेमाल करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब जब भी आप किसी भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, जैसे अभी आप सेलेक्ट नहीं भी कर रखा है तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या है कि जो आपकी प्रॉपर्टीज़ बार विंडोज़ होती है, यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पे आपके चार ऑप्शंस बने होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये जो चार ऑप्शंस हैं जहाँ पे आप लाइनें देख पा रहे होते हैं और इसके बीच में एक सर्कल रखा होता है और ऑब्जेक्ट रखा होता है। सर्कल मतलब कि सर्कल या जो रेक्टेंगल है उसका मतलब है कि ये यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है। तो उस ऑब्जेक्ट के जो सराउंडिंग्स है वो टेक्स्ट किस प्रकार से प्लेस हो रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको जो ये ऑब्जेक्ट्स यहाँ जो मेन्यूस आप देख पा रहे हैं टूल्स, तो ये क्या है तो मैं आपको ये बता दूं पहले कि जो पहला टूल है इसका मतलब है नन, यानी कि यहाँ पर कोई भी जो आप जो रैप है कोई अप्लाई नहीं हो रहा है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि होवर मेन्यू आ गया नो टेक्स्ट रैप, और यहाँ पर जब क्लिक करते हैं तो wrap around the bounding box. तो बाउंडिंग बॉक्स क्या होता है दोस्तों कि जो भी आपका ऑब्जेक्ट है वो जो उसकी बाउंड्री है वो उसकी बाउंडिंग बॉक्स कहलाती है। कि ये जो ऑब्जेक्ट है इसकी जो पूरा आप जो भी शेप है उस शेप के चारों तरफ की बाउंडिंग बॉक्स, यदि शेप आपका ट्रायंगल भी है तो भी इसकी जो बाउंडिंग बॉक्स होगा वो एरिया आपका जो है टेक्स्ट रैप में इस्तेमाल होगा। ठीक है, और जो थर्ड ऑप्शन है वो है रैप अराउंड ऑब्जेक्ट शेप, यानी हम जो बेसिकली क्या है इन दोनों का काफ़ी इस्तेमाल करते हैं, wrap around the bounding box और रैप अराउंड द शेप। यानी यदि आपकी शेप जो है वो ट्रायंगल है तो जो आपका ये रैपिंग होगी वो उस ट्रायंगल शेप में होगी, न कि उसके जो बॉक्स का जो पूरा एक ऑब्जेक्ट जो यूज करेगा, जो स्क्वायर होगा या रेक्टेंगल जो भी होगा, तो वो उसकी बजाय वो उस शेप को इस्तेमाल करेगा। और थर्ड वन क्या है, जो लास्ट वाला फोर्थ वन है, वो है आपका कि जहां भी आपका ऑब्जेक्ट प्लेस है तो उसके आपके पूरे इस पेज के अराउंड सराउंडिंग एरिया आप देख पा रहे हैं कि इसके जितना भी ये एरिया है तो इस पूरे एरिया को कवर करेगा, यानी कि Left और राइट का जो स्पेस है वो भी आप उस रैपिंग में आपका यूज होता है। तो अब जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट मैंने बीच में रखा हुआ है, ठीक है, पहले पे क्लिक किया तो इसने पूरे पे ले लिया। जो भी आप यहाँ देख पा रहे हैं कि मैंने इसका बाउंडिंग बॉक्स जो है कि इमेज सिर्फ इतनी है लेकिन बाउंडिंग बॉक्स सिर्फ इतना है। मैं अगर सेंटर भी होगा तो आपके देखें Left राइट जो Left और राइट है वहाँ भी आपकी रैपिंग हो रखी है। मैंने नेक्स्ट ऑप्शन यूज करूँगा तो सिर्फ जो मेरा ये आपका जो देख पा रहे हैं कि जो इमेज है सिर्फ इमेज के सराउंडिंग जो है रैपिंग इस्तेमाल हुई है। और जैसे ही आप इसे मूव करेंगे तो जो इमेज जहाँ पर मूव हो रही है सिर्फ जितनी इमेज दिख रही है उतने भी होता है। और यदि आप जैसे कि मैं मूव इमेज को ऊपर नीचे भी कर रहा हूँ तो जो इमेज की शेप है बाउंडिंग बॉक्स एरिया पे नहीं हो रहा है, शिफ्ट शेप पे हो रहा है। और फोर्थ वन पे क्लिक करता हूँ तो जो पूरा का पूरा जैसे मैंने बताया कि Left और राइट और राइट और Left में जो भी एरिया है वो पूरा रैपिंग में इस्तेमाल हो जाता है। तो ये आपके तीन तो यहाँ पे जो आप मेन्यूज देख पा रहे हैं। अब बाकी के मेन्यूज इसके अंदर कैसे इस्तेमाल होते हैं अब मैं आपको वो बताता हूँ कि आप इसको और भी कैसे कंट्रोल करेंगे इस रैपिंग को। तो आप विंडोज में जाएंगे, विंडो में जाने के बाद आप यहाँ देखते हैं कि एक ऑप्शन होता है, जितने भी Panels InDesign के अंदर यूज होते हैं वो सारे Panels आपको इसी एरिया में मिलेंगे, एक्सेप्ट क्या है कि आपके जो टाइप के Panels हैं वो यहाँ मिलते हैं आपको। बाकी जितने भी Panels हैं वो सारे आपको यहाँ मिलेंगे। और वो भी स्टाइल्स भी जो है आप यहाँ स्टाइल्स में क्लिक करेंगे तो वो भी आपको यहाँ मिल जाती हैं, इनकेस मतलब कंफ्यूज ना होइएगा। तो जितने भी InDesign के अंदर Panels यूज हो रहे हैं वो सारे Panels आपको यहाँ पर आप उन्हें ऑन कर सकते हैं। तो मैंने कौन सा ऑन करना है अभी, टेक्स्ट रैप। मैं जैसे इसको पे क्लिक करूंगा तो देखेंगे कि एक मेन्यू खुल जाता है। हालांकि इसमें मैंने साइड में रखा हुआ है टेक्स्ट रैप को, बट यदि आपके पास नहीं होगा तो ये सेंटर में भी खुल सकता है। जैसे कि ये हम इसको मूव करता हूँ, ये सेंटर आ गया। आप इसको उठा करके आप अपनी जो भी टूल बार है वहाँ पर लगा सकते हैं जहाँ भी आप चाहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा टेक्स्ट रैप। अब आप देख पा रहे हैं कि जो चारों ऑप्शन थे वो ऑप्शंस आपको यहाँ भी दिख रहे हैं और इसके साथ यहाँ पे आपके दो तीन ऑप्शंस और भी यहाँ ऐड हो रहे हैं। ठीक है, बट जनरली जब जंप टू नेक्स्ट कॉलम में हम इसका इस्तेमाल बहुत ही रेयर करते हैं, कभी मतलब बहुत ही मुश्किल होता है। यदि आपको इस्तेमाल करना हो तो आप इस पर टेस्ट करिए, खुद देखिए कि इसका क्या मतलब होता है, कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी जो फर्स्ट ऑफ थ्री हैं हम इनको ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। अब इसके बाद क्या है, ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद आप जैसे क्लिक करते हैं तो आप क्या चाहते हैं, मान लीजिए मैंने इसको इमेज को वापस ले आया जितनी इमेज चाहिए थी मुझे, और मैंने फर्स्ट ऑप्शन इस्तेमाल कर रखा है, कौन सा, जो अराउंड द बाउंडिंग बॉक्स है। अब मैं क्या चाहता हूँ, आप देख पा रहे हैं कि जैसे कि राइट साइड में जो लेफ्ट साइड में ये स्पेस है रैपिंग का, मैं चाहता हूँ ये रैपिंग थोड़ी सी एक्स्ट्रा हो। तो यानी या तो इसका तरीका दूसरा एक ये है कि आपने इसकी जो बाउंडिंग बॉक्स है वो बढ़ा दिया और आपने इसको इस्तेमाल कर लिया। ठीक है, तो इससे क्या है कि आपने इसको एक सराउंडिंग जो है आपने एक स्पेस दे दिया जितना आपको स्पेस देना चाहते थे, या आपको लगता है कि स्पेस जो है परफेक्ट है मेरे इस आर्ट वर्क के लिए, तो आपने वहाँ दे दिया। लेकिन यदि क्या हो, आपका जो इमेज है आप चाहते हैं कि मुझे सिर्फ इतनी ही इमेज यूज करनी है, ठीक है। अब इतनी इमेज यूज करने पर कई बार होता है क्या कि दोस्तों मैटर जो है टेक्स्ट है हमारा बिल्कुल चिपका चिपका सा होता है। मान लीजिए कि मैंने क्या किया, इस टेक्स्ट को कंट्रोल ए करता हूँ और मैंने किया फुल जस्टिफाइड। अब देखिए जस्टिफाइड करने पर क्या होता है कि ये इमेज है वो बिल्कुल जो है जो रैपिंग हो रखी है मेरी इमेज से बिल्कुल अटैच है। यदि मैं इसको जो बाउंडिंग बॉक्स से बढ़ाता हूँ तो, तो अच्छा लग रहा है, लेकिन यदि मैंने इमेज को जो है क्रॉप कर रखा है कि मुझे सिर्फ इतनी इमेज ही दिखानी है, तो अभी बिल्कुल जो है एज टू एज जो टेक्स्ट रैप हो रहा है बिल्कुल टच होके हो रहा है, तो मुझे ये नहीं चाहिए होता है। तो क्या है करें हम इसके लिए, इसके लिए दोस्तों यहाँ पे कोई मेन्यू का ऑप्शन नहीं आता है। आपको यदि कंट्रोल करना है तो आपको क्या करना होगा, आपको टेक्स्ट रैप खोलना पड़ेगा। ठीक है, तो अब इसमें जब टेक्स्ट रैप खोलते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आप दिखाता है कि जो स्क्वायर बना हुआ है हर ऑप्शन के साथ में, तो वो है हमारा ऑब्जेक्ट, और हम रैपिंग जो है किस तरफ बढ़ाना चाहते हैं, एरो दी हुई है उन्होंने साइड में सब सब साथ। आप अपने सिस्टम पे काम करेंगे तो आपको प्रॉपर, अगर छोटे स्क्रीन पे देख रहे हैं तो आप अपने जब लैपटॉप पे या अपने डेस्कटॉप पे काम करेंगे तो आपको ये मेन्यूज हैं, जो टूल्स बने हुए हैं, ये आपको प्रॉपर तरीके से दिखाई देंगे। ठीक है, तो अब आप इसमें से यदि आपका जो ये आ, मेक ऑल द सेटिंग जो है ग्रुप किया हुआ है चारों को आपने क्लिक कर रखा है, तो सारा जो ग्रुप है वो एक बार में अप्लाइड होगा। मैं चाहता हूँ यहाँ पे पाँच करना, जैसे मैं एक पे पाँच लिखूंगा बाकी सब में पाँच अपने आप ये ऐड हो जाता है, यानी कि पाँच पीटी का जो गैप है अब इसके सराउंडिंग बन गया है। यानी आपका जो ऑब्जेक्ट है, आप मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ तो आपको दिखाई दे, पच्चीस किया मैंने, देखिए पच्चीस पे क्या है कि इसके बाद ये जो टेक्स्ट है मेरा पच्चीस पीटी के गैप से अपने आप रैप हो जाएगा, जो भी मेरा ऑब्जेक्ट हो जाए। मैं छोटा करूंगा तो छोटा है तो 25 जो है वो छोटा या बड़ा से कोई फर्क नहीं पड़ना, वो 25 का 25 फिक्स होना है। चाहे यदि मैं बड़ा भी कर दूंगा तो भी इसके बाद भी जो बाउंडिंग बॉक्स है उसके बाद ये मेरा जो रैपिंग हो रखी है 25 पीटी की रैपिंग, इसके बाद ये आनी ही आनी है, वट एवर जो हमारा जो भी शेप है उसके इररेस्पेक्टिव। ठीक है दोस्तों, अब क्या होता है कि कई बार हम काम करते हैं तो हम काम करते हैं तो जैसे मान लीजिए मैं ये पिक्चर उठाता हूँ, मैं ले लेता हूँ इस बटरफ्लाई ले ले, चलिए मैंने बटरफ्लाई कॉपी किया यहाँ पे और मैं लाता हूँ इसको साइड में, दोबारा बटरफ्लाई वही आ गई। और मैं क्या चाहता हूँ कि इसको मैंने फ्लिप किया, ठीक है, ऊपर जो भी है कोई इशू नहीं है, चलने देते हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो मेरा रैप है, मैंने इस इमेज को क्या किया, मैंने शेप बनाया, ये शेप देख रहे हैं आप, इस शेप में लिया, बनाया स्क्वायर, ये पेंसिल बनाया, रब बनाया है, कोई बात नहीं। अब मैंने इस इमेज को कंट्रोल एक्स किया और कंट्रोल वी डाला, जो मैंने शेप बनाया उसके अंदर कंट्रोल ऑल्ट वी से पेस्ट इंटू किया मैंने। यह मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि आप कैसे इस इमेज को, इमेज कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो ठीक है, अब मैं इसको करता हूँ तो जो मेरा पहला ऑप्शन है, मैंने इसको यहाँ रैपिंग रखा, ठीक है। तो हुआ क्या कि ये जो रैप है इसने अभी भी बाउंडिंग बॉक्स लिया। तो अब क्या कहना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जो रैप ऊपर से है वो तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो नीचे से रैपिंग आ रही है वो मेरी शेप जो बनी हुई है उस शेप के सराउंडिंग चले। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, second option, third option sorry, wrap around object shape. हम इस पर क्लिक करेंगे, देखेंगे कि जो मेरा रैपिंग है अब वो रैपिंग जो है इस शेप के सराउंडिंग आ रही है। और यहाँ भी हम चाहें तो जो हमारा ऑप्शन था कि हम इसको 10 पीटी राइट लेफ्ट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। बट जब भी हम रैपिंग अराउंड साउंड शेप करते हैं तो दोस्तों यहाँ ध्यान रखिएगा कि ये फिर चारों जो मेन्यूज होते हैं वो गायब जाते हैं, और अराउंड जब शेप करते हैं तो वो शेप के जो चारों तरफ से उतना गैप लेता है जितना कि आप यहाँ पे एक में डाल रहे हैं, तो चारों तरफ सराउंडिंग गैप अपने आप बढ़ जाता है। मैंने 15 किया, ये देखिए 15 पे, तो वो उसने वो शेप जो है वो रिटर्न करेगा कि आपकी शेप वहाँ पे क्या दिख रही है। ठीक है दोस्तों, तो ये था आपका फर्स्ट एंड सेकंड ऑप्शन कि आप इसे किस प्रकार से इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अब थर्ड ऑप्शन मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि आपके पास यदि चाहते हैं कि आपके पास इमेज इतनी बड़ी है, यहाँ पर मैंने इमेज रखा है, तो जरूरी दोस्तों सिर्फ रैप आप जो इमेज है आप उससे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपका कोई शेप बनी हुई है तो रैपिंग को आप जो शेप है आप उससे भी उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी कर रहा हूँ। अब क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए शेप के साथ भी रैपिंग होती है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो लेफ्ट और राइट का गैप है वो पूरा जीरो जीरो हो जाए। जब रैपिंग हो रही है हंड्रेड परसेंट रैपिंग हो तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए, तो अपने आप ये सराउंडिंग जो है इसके जो रैपिंग है वो वहाँ पर अप्लाई हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर मैं दोस्तों एक चीज़ और आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसके अंदर दो तीन ऑप्शंस और भी हैं जो हम जनरली कई बार अप्लाई कर लेते हैं। अब क्या है दोस्तों कि मान लीजिए ये शेप है मेरी, तो अब मैं क्या चाहता हूँ कि मैंने जो शेप रखता हूँ ये रखा मैंने, तो मैं रैपिंग क्या है कि नहीं चाहता कि मैं ऑब्जेक्ट के साथ रैपिंग करूँ, मुझे ऑब्जेक्ट के साथ रैपिंग नहीं चाहिए। तो मैं क्या चाहता हूँ कि मैं एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट और बना दूँ। तो एक बार दोस्तों क्या लोग क्या करते हैं कि एक नया पूरा फ्रेम बना लेते हैं और रैपिंग उस फ्रेम पे अप्लाई करते हैं और इसकी जो फिल कलर है वो नन करते हैं। मैंने डी प्रेस किया, डी प्रेस करते ही जो फिल होता है वो नन हो जाता है। आउटलाइन को मैं यहाँ पे मैनुअली जीरो कर लेता हूँ। ठीक है, सो दैट कि जो आउटलाइन उन्हें दिखती नहीं है, बट चाहते क्या है कि जो रैपिंग हो उस ऑब्जेक्ट के जो हमने नया बना रहे हैं इमेज से कंट्रोल बेहतर मिल जाता है, तो लोग कई बार ऐसे यूज करते हैं। तो क्या करते हैं लोग, तो लोग यहाँ पर पूरा फ्रेम नहीं बनाते, क्या करते हैं, छोटा सा एक लाइन बना देते हैं। अब जो लाइन बनाते हैं तो यहाँ पे आप जैसे कि आपने अप्लाई किया कि रैप अराउंड ऑब्जेक्ट शेप पे क्लिक करेंगे तो क्या होता है, चाहे पहले पे हो या दूसरे पे हो, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि रैप ऑप्शन का एक ऑप्शन खुल जाता है और यहाँ पे राइट एंड लेफ्ट की जो है ये आप थोड़ा से आपको दिख जाते हैं। ठीक है, अब क्या है कि इस पे आप जाते हैं कि जो राइट साइड का एरिया है, जो लेफ्ट साइड का एरिया है वो रैप हो, तो आप लेफ्ट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप लेफ्ट पे क्लिक करेंगे कि देखेंगे कि जो लेफ्ट का टेक्स्ट है वो पूरा रहेगा, लेकिन जो उसके सराउंडिंग जो राइट साइड का जो पूरा टेक्स्ट है वो रैप हो जाता है। आप राइट करेंगे तो जो जो लेफ्ट का एरिया है वो पूरा रैप हो जाएगा और जो टेक्स्ट है वो आपके सारे राइट में शिफ्ट हो जाएगा। तो आप कई बार लोग इन जो भी मेनू से दिए हुए हैं इनका इस्तेमाल भी करते हैं अपने लेआउट के हिसाब से। आप देखेंगे जो भी आप यूज करेंगे तो सारा आपका जो एरिया है वो आप समझ जाएंगे कब किसको कहाँ इस्तेमाल करना है। बस मोस्टली हम लोग राइट और लेफ्ट का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और हम रैपिंग हम इसी के द्वारा ज़्यादा जो, जो भी हम जो जितना चाहते हैं, जितना परफेक्ट चाहते हैं, हम इसमें इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों ये था कि रैपिंग हम आप किसी भी ऑब्जेक्ट को, शेप को, मैंने आपको बताया, शेप बताया, आपको मैंने ऑब्जेक्ट बताया कि आप किसी भी कहीं भी किसी भी आप टेक्स्ट फ्रेम पे जहाँ पे आप रैपिंग अपना अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट वीडियो दोस्तों मैं बताऊंगा कि आप मान लीजिए कि मैंने इस इमेज को यहाँ पे रैप किया है, तो मैं इसको इस इमेज को जो एंकरिंग होती है, image anchoring along with the wrap, वो किस प्रकार से यूज करते हैं। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है और काफ़ी लोग एडवांस लेवल पे आती चीज़ें आने स्टार्ट हो गई हैं, तो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। और चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को यदि नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि आप मेरे चैनल को पहले से ही हैं तो जो आप जो एक आपने नोटिफिकेशन बेल दबाया होगा, और उसके बाद यदि आप लोग चाहते हैं कि मेरी जो वीडियोस है आपको तुरंत जो मेरा चैनल है आप वहाँ मिल जाए, तो मैंने एक डीटीपी टिप्स का एक टेलीग्राम चैनल भी है मैंने बनाया हुआ है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे जितनी भी मेरी वीडियोस होंगी, जितनी भी इंडिया मैं जो टॉपिक्स डालूंगा, आप डायरेक्टली उसको यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं बिना किसी नोटिफिकेशन गए हुए, या फिर चाहे तो आप डायरेक्टली अपने मोबाइल पे या लैपटॉप पे कहीं भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप इसके लिए टेलीग्राम पर सर्च करेंगे, आ, क्या सर्च करेंगे आप यहाँ पे D T P tips underscore discussion search करेंगे तो जो भी मेरा चैनल है वो अपने आप यहाँ पे आपको लिस्ट में शो कर देगा। और चाहेंगे तो मैं इसका जो इसका जो लिंक है मैं वो भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में कि आप इसको क्लिक करके जो मेरा चैनल का लिंक है वो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे कि text wrap with text of wrap of object with anchoring, कि हम एंकर किस प्रकार से इमेजेस को करते हैं Indesign में। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.